अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर हमारे सामने अभी 28 जनवरी को एक निबंध स्पर्धा होने वाली है, ऑनलाइन मराठी भाषा निबंध स्पर्धा। इसमें हमें क्या करना है, एक फुल स्केप पेपर के ऊपर बच्चे से मराठी ज़बान में मजमून लिखाना है, निबंध लिखाना है। उसकी डिटेल मैं अभी आपको आगे और बताने वाला हूँ। स्टूडेंट्स जो निबंध लिखेंगे उसे किस तरीके से अपलोड किया जाएगा, Google form में उसकी लिंक किस तरह से पेस्ट की जाएगी, फोल्डर किस तरीके से बनाया जाएगा, ये तमाम चीज़ें मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊँगा। आइए अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कि यहाँ पर कितने गट बनाए गए हैं, उन्वानात क्या क्या है, टॉपिक्स क्या है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि तीन गट जो है तो बनाए गए हैं। गट नंबर एक में चौथी से पाँचवीं क्लास है, गट नंबर दो में सहावीं ते आठवीं है, यानी छठी और सातवीं और आठवीं रहेगा। इसी तरह गट नंबर तीन में नौवीं और दसवीं है। मराठी ज़बान में रहेगी ये स्पर्धा, अट्ठाईस तारीख को रहेगी, सात बजे से रात में ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी, ये आपको याद रखना है। साथ ही साथ यहाँ पर गट नंबर एक के लिए जो टॉपिक्स है वो दो टॉपिक दिए गए हैं, एक तो Majhi aai है, दूसरा Majhi shada। इसमें कम से कम पचास अल्फाज रहेंगे बच्चों लोगों को लिखने के लिए हम लोगों को कहना है। दूसरा गट यानी पाँचवीं, छठी और सातवीं, सॉरी छठी, सातवीं और आठवीं, इसमें माझी, Majhi Mumbai ये रहेगा और इसमें हंड्रेड शब्द का इस्तेमाल करना है। तीसरा जो गट है गट नंबर तीन, नौवीं और दसवीं के लिए मराठी भाषेचे संवर्धन, तो ऐसे इसमें जो है तो दो सौ पचास वर्ड्स रहेंगे। ये तीन गट के लिए तीन टॉप अलग अलग टॉपिक्स जो है तो यहाँ पर दिए गए हैं। हम यहाँ पर ये भी देख लेते हैं कि किस तरीके से हमें यानी तलबा को निबंध लिखने के बाद फुल स्केप पर क्या-क्या लिखना है, यानी हमारी इंफॉर्मेशन उसके ऊपर क्या-क्या रहेगी। अपनी स्कूल का नाम लिखना है, इयत्ता लिखना है, खुद की क्लास लिखना है और गट का नाम भी जो है तो आपको लिखना है। इसी तरह जो निबंध का नाम है वो विषय, उसका भी नाम जो है तो आपको लिखना है। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो आप लोगों को करना रहेगी, यानी तलबा को जो है तो करना रहेगी। और उसके बाद जो है तो वो व्हाट्सअप करेगा या तो टीचर खुद भी फ़ोटो उसका ले सकता है और उसे गूगल ड्राइव में किस तरह से फ़ोल्डर बनाना है, किस तरह से उसको गूगल, गूगल ड्राइव के फ़ोल्डर में सेव करना है, फिर गूगल ड्राइव के अंदर जो फ़ोल्डर बना हुआ है उसकी लिंक किस तरह से Google form में डालना है, तो वो तमाम चीज़ें मैं अब आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ। सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें गूगल ड्राइव में जाकर फोल्डर क्रिएट क्रिएट करना है। ये देखिए, ये है गूगल ड्राइव, सभी के मोबाइल में जो है तो ये होता है। इस ड्राइव के ऊपर जाना है। ड्राइव के ऊपर जाने के बाद ये देखिए यहाँ पर प्लस का सिंबल नज़र आ रहा है आप लोगों को। यहाँ पर जाना है इसके ऊपर और यहाँ पर फोल्डर लेना है, हमें एक फ़ोल्डर बनाना है पहले। ये देखिए यहाँ पर अभी इसका कोई नाम नहीं है। तो आप लोग क्या करेंगे, जो भी आपकी क्लास है, सिक्स्थ है, सेवन्थ है, जो भी क्लास है, फॉर एग्ज़ाम्पल मेरी सेवन्थ क्लास है, तो मैं अपनी क्लास और उसका डिवीज़न डाल दूँगा यहाँ पर और इस फोल्डर को क्रिएट कर दूँगा। अभी मेरे पास बहुत सारे ऑलरेडी फोल्डर्स हैं, लेकिन ये फोल्डर की लिंक आपको शेयर करना रहेगा। लेकिन अभी तो फोल्डर खाली है, तब क्या करना है, फोल्डर के अंदर हमें कुछ डालना है। क्या डालेंगे, जो बच्चों के निबंध के जो इमेजेस रहेंगे उनको पीडीएफ की शक्ल में डालना है। तब क्या करेंगे हम, पीडीएफ की शक्ल में डालना है। हमारे पास बच्चों के जो इमेजेस है, पेपर्स जो है वो आ गए हैं, वो हमारी फ़ोटो गैलरी में है। बच्चे जब हमको सेंड करेंगे या हम लोग कैमरे से अगर उनका फ़ोटो खींचेंगे तो हमारे फ़ोटो गैलरी में वो रहेंगे। उसको इस फोल्डर में लाना है। तो क्या करना है, हमें आए हुए हैं उनको हमें पीडीएफ में कन्वर्ट करना है जो बच्चों की तरफ से आए हैं। तो डॉक्यूमेंट स्कैनर आपके पास होगा, उसे हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर गैलरी और कैमरे का ऑप्शन आता है। कैमरे में जाकर आप डायरेक्ट फ़ोटो लेकर भी उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। जबकि गैलरी में अगर हम लोग जाते हैं तो जो फ़ोटोज़ हमारे पास ऑलरेडी आए हुए हैं बच्चों के निबंध के, वो यहाँ पर ओपन होते हैं। तो उसे हम सिलेक्ट कर सकते हैं जिस फ़ोटो को हमको करना है और डन के ऑप्शन पर जाएंगे। यहाँ पर क्रॉप का ऑप्शन आता है, बराबर इमेज को हमें क्रॉप करना है जितनी हमें चाहिए। उसके बाद हम एरो के निशान पर जाएंगे और जो टिक का सिंबल है यहाँ पर उसको हम लोग उसके ऊपर जाएंगे, उसको टिक करेंगे। यहाँ पर हमारे सामने जो है तो ये इमेज पूरी पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाती है। अब हमें उसे शेयर करना है। शेयर करने से पहले हमारे सामने यहाँ पर हम उसका नाम देंगे, जो बच्चे की वो पीडीएफ है उसका हमें नाम देना ज़रूरी है ताकि समझ में आए कि बच्चे की किस बच्चे की पीडीएफ है। तो ये जो आपने देखा, ये यहाँ पर जब हम शेयर का ऑप्शन देते हैं तो शेयर के ऑप्शन के बाद यहाँ पर इस तरीके से निशान आता है पेन का, यानी यहाँ हमें रीनेम करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पर हम इस ऑप्शन पर जाकर इसे रीनेम करेंगे। जैसे अगर ये बच्चा बच्ची बच्ची का नाम है मुस्कान, तो मैं यहाँ पर मुस्कान डाल दूँगा नाम, उसका पूरा नाम डालेंगे यहाँ पर और ओके के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर दूँगा। अब देखिए मुस्कान नाम का जो है तो ये इमेज बन गया है। अभी इसी इमेज को मुझे शेयर करना है। कहाँ शेयर करना है, जो गूगल ड्राइव में हमने फ़ोल्डर बनाए थे उस फोल्डर के अंदर जो है तो इसको मुझे डालना है। के ऑप्शन पर जाने के बाद शेयर का बटन क्लिक करूँगा और गूगल ड्राइव के अंदर मुझे शेयर करना है उस फोल्डर के अंदर, जिस फोल्डर के अंदर जो फोल्डर हमने गूगल ड्राइव में बनाए थे उसके ऊपर गया मैं और ये देखिए यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट जो है तो मुस्कान नाम का यहाँ पर आ गया है, है ना। ये देखिए, हम्म, ये ड्राइव के अंदर कौन से फोल्डर में मुझे डालना है वो यहाँ पर पूछ रहे हैं। तो माई ड्राइव में बहुत सारे फोल्डर्स हैं, तो माई ड्राइव के अंदर मुझे इस फोल्डर के अंदर डालना है, ये वाले में सेवन्थ ए का क्लास का जो मैं फोल्डर बनाया था, तो मैं उसको सिलेक्ट करूँगा। उसको जैसे ही मैं फोल्डर सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पर बता रहा है कि ये फोल्डर एम्प्टी है। तो हाँ, मुझे पता है वो एम्प्टी है, अभी पहला ही डॉक्यूमेंट हम लोग उसमें डालने वाले हैं। तो मैं सिलेक्ट के ऑप्शन पर जाऊँगा और ये देखिए सेवन्थ ए आ गया वहाँ पर और मैं इसको यहाँ पर सेव करूँगा। तो one file uploaded to seventh A, यहाँ पर मुझे मैसेज भी जो है तो आ जाएगा। तो इस तरीके से अभी हमको उस फोल्डर के अंदर वो जो पीडीएफ है, जो फाइल है, वो हमने डाल दिए हैं। ऐसे आप जितने भी बच्चों के रहेंगे वो सब तमाम बच्चों के इमेजेस को पीडीएफ में कन्वर्ट करके उसी फोल्डर में आपको जो है तो सेव करना रहेगा। अब हम क्या करेंगे, अब हम जो है लिंक ओपन करेंगे हमारी। पहले गूगल ड्राइव में देख लेते हैं जाकर कि वो फोल्डर के अंदर आया है या नहीं आया है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसे ही हम लोग गूगल ड्राइव ओपन करते हैं तो गूगल ड्राइव ओपन होने के बाद यहाँ पर सेवन्थ ए का जो फोल्डर है उसके अंदर मुस्कान नाम का जो इमेज है वो आ गया होगा। ये देखिए यहाँ पर आ गया है। तो ऐसे ही तमाम बच्चों के यहाँ पर पीडीएफ्स आ जाएंगे। अब हमें क्या करना है, इस फोल्डर को गूगल लिंक के अंदर पेस्ट करना है Google form में। तो यहाँ पर मैं थ्री डॉट पर पहले जाता हूँ। थ्री डॉट पर जाने के बाद कॉपी लिंक के ऑप्शन पर जाऊँगा और कॉपी लिंक के ऑप्शन के बाद जो फोल्डर हमें मिला था, जो Google form हमें मिला था, ये देखिए यहाँ पर Google form, ये देखिए यहाँ पर ये Google form की लिंक ये है, Google form की लिंक। मैं इसे ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद जो भी इंफॉर्मेशन है, मेरा ईमेल आईडी यानी टीचर का ईमेल आईडी, टीचर का नाम और मोबाइल नंबर, स्कूल का नाम, स्कूल का माध्यम, गट, गट जो भी रहेगा आपका, गट जो भी रहेगा उस गट के अंदर आपको सिलेक्ट करना है।
है ना। चौथी से पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं का अलग है, नौवीं, दसवीं का अलग है। तो वो आपको गट अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है। मेरा गट जो है तो गट नंबर दो है, अगर है सातवीं का है तो मेरा गट नंबर दो आएगा। फिर ये जो संख्या है, जो तादाद है बच्चों की, वो तादाद, और उसके बाद तादाद के बाद यहाँ पर लिंक जो है, हमने जो लिंक फोल्डर जो बनाए हैं गूगल ड्राइव में, वो गूगल ड्राइव की फोल्डर की लिंक जो है तो हमें यहाँ पर पेस्ट करना है और आखिर में जो है तो हमें सबमिट का बटन दबाना है। इस तरीके से जो हमारे बच्चों की इमेजेस है, जो पीडीएफ्स है, जिसको हमने कन्वर्ट किया था, वो निबंध की पीडीएफ्स वहाँ तक डिपार्टमेंट तक पहुँच जाएगी। तो इस तरीके से हमें पूरी इन्फॉर्मेशन करना है। यहाँ पर गूगल ड्राइव के अंदर जब हम फोल्डर बनाते हैं तो एक सेटिंग होती है यहाँ पर, उसके ऊपर हमें ध्यान देना ज़रूरी है। थ्री डॉट पर जाना है और सेटिंग करके यहाँ पर आएगी या मैनेज पीपल एंड लिंक्स, यहाँ पर ये सेटिंग होती है, इसके ऊपर हमें ध्यान देना है। यहाँ पर क्लिक करना है और रेस्ट्रिकेट जो है तो only people added open with the link, यहाँ चेंज भी हम कर सकते हैं। ये देखिए any one with the link यहाँ पर करना है हमें, any one with the link. तो आपको व्यूअर्स के अंदर देखते हैं, व्यूअर्स आ गए, हाँ ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग जो सेटिंग है वो बराबर रखेंगे। हम्म, ठीक है, अब यहाँ पर सेटिंग हमारी बराबर हो गई। इस तरीके का सिंबल जो है तो उसके ऊपर आना चाहिए। ये जो डॉट के ऊपर ये देखिए यहाँ पर दो दिख रहा है, पीपल का जो है तो सिंबल बता रहा है। तो ये सेटिंग भी जो है तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि किस तरीके से इसके अंदर तमाम चीज़ें शामिल रहेगी।